जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका हमारी YouTube channel SP classes पर। अगर आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि जो सा भी वीडियो हम अपलोड करते करेंगे तो उसकी इन्फॉर्मेशन आपके यहाँ पहुँच जाएगी। और अगर आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को शेयर करें। तो चलिए आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन डी का स्रोत क्या है? तो विटामिन डी का स्रोत क्या है? तो सूर्य की किरणें, सूर्य की किरणें विटामिन डी का स्रोत हैं। अगला क्वेश्चन है, विटामिन डी के सर्जन में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो कौन सा पाया जाता है? कैल्सीफेरॉल। क्या पाया जाता है? कैल्सीफेरॉल। अगला क्वेश्चन है, प्रोटीनों के पाचन में कौन सा सहायक सहायक एंजाइम है? तो कौन सा है? ट्रिप्सिन। कौन सा है? ट्रिप्सिन। अगला क्वेश्चन है, फंक ने किसका आविष्कार किया था? तो जो फंक थे उन्होंने किसका आविष्कार किया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो उन्होंने विटामिन का आविष्कार किया। स्कर्वी रोग के इलाज में क्या उपयोगी है? तो क्या उपयोगी है? तो आंवला। आंवला इस रोग के उपचार के लिए उपयोगी है। अगला क्वेश्चन, गति प्रेरक का कार्य क्या होता है? तो गति प्रेरक का कार्य क्या होता है? तो हृदय स्पंदन को समंजित करता है। अगला क्वेश्चन है, गाय और भैंस के थनों में दुग्ध उतारने के लिए किस हार्मोन्स की सुई लगाई जाती है? तो ऑक्सीटोसिन की। किसकी? ऑक्सीटोसिन की। अगला क्वेश्चन है, गोलकृमि निमटोड से होने वाला रोग है। तो कौन सा रोग होता है गोलकृमि से? फाइले, फाइलेरिया। कौन सा? फाइलेरिया। अगला क्वेश्चन, JANTU vigyan किसका अध्ययन करता है? तो JANTU vigyan, तो किसका अध्ययन करता है? JANTU vigyan जीवित और मृत जानवरों दोनों का अध्ययन करता है JANTU vigyan. अगला क्वेश्चन है, जापानी एनसी एनसेफिलाइटिस का कारक क्या होता है? तो जो एनसेफिलाइटिस का क्या कारक होता है? तो विषाणु इसका कारक होता है। अगला क्वेश्चन, जीन के भीतर अनुक्रम आधार परिवर्तन क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है? उत्परिवर्तन कहलाता है। क्या कहलाता है? उत्परिवर्तन। अगला क्वेश्चन है, रक्त समूह की खोज कब और किसने की थी? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लैंडस्टीनर ने सन 1902 में इसकी खोज की थी। तो अगला क्वेश्चन है, बहुचर्चित बबल बेबी रोग क्यों क्यों कहला क्या कहलाता है? तो जो क्या कहलाता है? बबू बबल बेबी रोग, तो क्या कहलाता है? रोगग्रस्त शिशु लार के बुलबुले बनाता है। अगला क्वेश्चन है, बीसीजी का टीका नवजात शिशु को कितने दिन के भीतर लगाना चाहिए? तो कितने दिनों के भीतर लगाना चाहिए? सात दिन के भीतर लगाना चाहिए। ब्राइटस रोग शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? तो किस भाग को प्रभावित कर, करता है? तिल्ली को प्रभावित करता है। अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी मछली कौन सी है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो व्हेल शार्क सबसे बड़ी मछली है भारत की। अगला क्वेश्चन है, मच्छरों के नियंत्रण हेतु प्रयोग होने वाली कीट कीट पक्षी कीट भक्षी मछली कौन सी है? तो कौन सी है? गैम गैंगबूसिया। कौन सी है? गैंगबूसिया। अगला क्वेश्चन, मांसपेशियों में किसके एकत्रित होने से थकान होती है? तो किसके? लैक्टस टिस के किटिस अम्ल के एकत्रित होने से। अगला क्वेश्चन है, मानव गुर्दे में पथरी किसकी वजह से बन बनती है? तो किसकी वजह से? कैल्शियम ऑक्जेलेट की वजह से बनती है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर के पाचन का अधिकांश भाग किस अंश में संपन्न होता है? तो किस अंश में संपन्न होता है? छोटी आंत में यह संपन्न होता है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर के रक्त का धक्का किस विटामिन से बन जमता है? तो किस विटामिन से जमता है? तो विटामिन के से यह जमता है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में क्रोमोसोम की संख्या कितनी है? तो कितनी है क्रोमोसोम की संख्या मानव शरीर में? छियालीस। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में विटामिन कहाँ संचित रहता है? तो कहाँ पर रहता है विटामिन संचित मानव शरीर में? यकृत में। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? तो कौन सी है? पिट्यूटरी। कौन सी है? पिट्यूटरी सबसे छोटी ग्रंथि है मानव शरीर में। अगला क्वेश्चन, मानव शरीर में हीमोग्लोबिन का क्या कार्य है? तो क्या कार्य है हीमोग्लोबिन का कार्य? ऑक्सीजन का परिवहन करना ही हीमोग्लोबिन का कार्य है। अगला क्वेश्चन है, यूरिया क्या है? तो जो यूरिया है यह क्या है? एक नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक है यूरिया। अगला क्वेश्चन है, लेसर बीम का उपयोग किस चिकित्सा में होता है? किस किस चिकित्सा में होता है? आंख में होता है लेसर बीम का उपयोग। अगला क्वेश्चन है, हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो हृदय हृदय की धड़कन होती है उसको नियंत्रण करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? तो पोटेशियम आवश्यक है। विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत क्या है? तो विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत आंवला है। क्या है? आंवला। अगला क्वेश्चन है, आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो जो आयोडीन है उसकी कमी से कौन सा रोग होता है? तो घेंघा रोग होता है। अगला क्वेश्चन है, इंसुलिन क्या होता है? तो जो इंसुलिन है वह हार्मोन होता है। अगला क्वेश्चन है, ईईजी से किस अंग की कार्यप्रणाली प्रकट होती है? तो ईईजी से तो मस्तिष्क की कार्यप्रणाली प्रकट होती है। अगला क्वेश्चन, दंत चिकित्सा रोगी के दांतों की जांच के लिए किस प्रकार के दर्पण का प्रयोग करता है? तो अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं जो दांत के चिकित्सा डॉक्टर होते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक स्वस्थ व्यक्ति का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? तो कितना होता है? 120 से 80 स्वस्थ मानव शरीर का रक्तचाप। अगला क्वेश्चन, एड्स का कारण क्या है? तो एड्स है तो इसका कारण वायरस है। क्या है? वायरस। एड्स किससे होता है? तो एड्स किससे होता है? विषाणु से होता है।
अगला क्वेश्चन है, एनोसिमिया किसे कहते हैं? तो किसे कहते हैं? प्राण संवेदना की कमी को कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसका मस्तिष्क उसके शरीर के अनुपात में सबसे बड़ा है? तो किसका है? चींटी का। किसका? चींटी का। अगला क्वेश्चन है, शरीर के अंदर लोहे की कमी से उत्पन्न होने वाला कौन सा रोग है? तो रक्तहीनता। शरीर के अंदर लोहे की कमी से उत्पन्न होने वाला रोग है रक्तहीनता। अगला क्वेश्चन, शरीर के किस भाग में पित्त का निर्माण होता है? तो यकृत में होता है। अगला क्वेश्चन, सफ़ेद रक्त कण का मुख्य कार्य क्या है? तो क्या है? रोग प्रतिरोधक क्षमता है। क्या है? रोग प्रतिरोधक क्षमता। अगला क्वेश्चन है, सामान्य मानव शरीर का तापक्रम कितना हो, होता है? तो कितना होता है? अंठानवे दशमलव चार डिग्री एफ होता है। अगला क्वेश्चन, स्त्रियों में रजोनिवृत्ति के पश्चात किस हार्मोन हार्मोन का उत्पादन समाप्त हो जाता है? तो एस्ट्रोजन का। किसका? एस्ट्रोजन। अगला क्वेश्चन है, डेंगू बुखार बुखार में मानव शरीर में किसकी कमी हो जाती है? तो किसकी कमी हो जाती है? प्ले प्लेट प्लेटलेटस की। किसकी? प्लेटलेटस की कमी हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, किस किसका उपयोग रक्त कैंसर के उपचार में किया जाता है? तो कोबाल्ट कोबाल्ट साल्ट का उपयोग रक्त कैंसर के उपचार में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किसे जांचने के लिए फिल्सा टेस्ट किया जाता है? तो कौन सा? ए I D S को जांचने के लिए यह टेस्ट किया जाता है। पोलियो का टीका सबसे पहले किसने तैयार किया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो पोलियो का टीका है उसको सबसे पहले किसने तैयार किया? तो जॉन सॉल्क ने, जॉन्स सॉल्क ने इसको तैयार किया। पोलियो का वायरस शरीर में कहाँ से प्रवेश होता है? तो कहाँ से होता है जो पोलियो का वायरस शरीर में? तो दूषित भोजन तथा जल से यह शरीर में प्रवेश होता है। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को शेयर करें और हमें कमेंट करके बताएं कि यह वीडियो कैसा लगा है। तो बने रहिए आप हमारे साथ। जय हिंद।